अरे संतो, परम प्यार से बोलिए Dhan Nirankar ji. मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, और करते हो प्रभु आप मेरा नाम हो रहा है, मेरा नाम हो रहा है। आओ संत महात्माओं, सदगुरु की असीम कृपा होती है हम पे तो हमारे जीवन में खुशियाँ आ जाती हैं। हमारे जीवन में समझिए जब सेवा आ जाए तो खुशियों का दरवाज़ा खुल गया है। आओ संत महात्माओं, सेवा इंसान को महान बनाती है। आज सतगुरु ने हमें तीन ऐसे दिव्य शस्त्र दे दिए, सेवा, सत्संग, सिमरन, जिन्हें अपनाकर हम जीवन में बड़ी से बड़ी मुसीबत का सामना कर सकते हैं, बड़ी से बड़ी परेशानी टल जाती है। कहा भी है, जो काम दवा से बन ना सके वो काम दुआ से होता है, और जब सच्चा मुर्शद मिलता है तो बात खुदा से होती है। तो आओ संत महात्माओं, सच्चा मुर्शद मिलता है तो बात खुदा से होती है। तो सच्चा मुर्शद कहते हैं गुरु के लिए, सतगुरु जब सच्चा मिल जाए, यानी सच्चा कौन है जो सच्चाई से हमारा इंट्रोडक्शन करा दे, परिचय करा दे, ये बता दे कि ये तेरा रूप है और तू ये है। तो आओ संत महात्माओं, संतों ने कहा हमें बनना है तो ऐसा बनना है, कैसा बनना है कि तीन प्रकार के भक्त इस संसार में हुआ करते हैं। पहले प्रकार का भक्त इस प्रकार हुआ करता है कि एक पत्थर यदि पानी के अंदर डालते हैं, जितनी देर पत्थर को पानी के अंदर डाले रहते हैं वो उतनी देर तक गीला रहता है, और जैसे ही उस पत्थर को बाहर निकाल लेते हैं तो संत महात्मा वो पत्थर सूख जाता है। यानी ऐसे भी महात्मा हैं, ऐसे भी भक्त हैं जो हरि चर्चा में जितनी देर हरि चर्चा सुनते हैं, जितनी देर सत्संग सुनते हैं, इतनी देर याद रखते हैं, उस पर मनन नहीं करते, चिंतन नहीं करते, उसे अभ्यास समझने की कोशिश नहीं करते, उसके बाद वो जैसे थे वैसे हो जाते हैं। दूसरी प्रकार के भक्त बता दिए संत महात्माओं, दूसरी प्रकार के भक्त ऐसे होते हैं जैसे एक रुई, रुई को पानी के अंदर डाला गया, रुई ने एक बार पानी के अंदर डाला तो वो रुई भारी पड़ गई, उसने पानी को समा लिया और काफ़ी समय तक वो सूखी नहीं। अर्थात इस प्रकार के भी संत महात्मा होते हैं जो सत्संग में बैठते हैं, हरि चर्चा सुनते हैं, परमात्मा का जिक्र करते हैं, तो उसे बहुत कुछ अपने अंदर समेटने की चेष्टा करते हैं, बहुत कुछ सीखने की चेष्टा करते हैं। लेकिन धीरे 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 जब वो सत्संग में नहीं जाते तो वो जो पानी सूख जाता है, वो जो भक्ति की है वो उन्हें याद नहीं रहते और वो भी ऐसे ही हो जाते हैं। आओ संत महात्माओं कहा कि तीसरे प्रकार के भक्त भी होते हैं। तीसरे प्रकार के भक्त कैसे होते हैं संत महात्माओं, जिन्हें कहा ऐसे संत महात्मा बड़े श्रेष्ठ श्रेणी के होते हैं। ऐसे संत महात्मा यानी बिल्कुल पूरी तरीके से डेडिकेटेड हो जाते हैं। तो एक बता दिया कि एक मिश्री लेते हैं, और मिश्री को यदि पानी के अंदर डाला जाता है तो वो पानी में ही घुल गई। अब वो मिश्री को निकालने की कोशिश की जा रही है कि बाहर निकल जा, लेकिन मिश्री निकलने का नाम नहीं ले रही, क्योंकि मिश्री तो जल ही बन गई है। आओ संत महात्माओं, सतगुरु इस ओर इशारा दे रहे हैं कि हमें भक्ति तो करनी है, लेकिन भक्ति किस भाव से करनी है। तो पहले प्रण में सतगुरु ने किया कि तन मन धन निरंकार का है, यानी समर्पण की भावना से कह दिया कि अपना ये तेरा तुझको, तेरा क्या है, मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो लागे सो तेरा। तो आओ संत महात्मा, आरती भी यही कह रही है कि जो कुछ भी है तेरा ही है प्रभु। इधर पहले प्रण में हमने तन मन धन दे दिया निरंकार का है, तो समर्पण हो गए। अब मिश्री की तरह यदि हमने समर्पित कर दिया कि प्रभु तेरा है, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, मेरा तो कुछ में, मुझ में कुछ है ही नहीं, सब कुछ तेरा है, तो वास्तव में फिर वहाँ चिंता समाप्त हो जाती है, वास्तव में वहाँ भ्रम समाप्त होते हैं, क्योंकि अब भ्रम की प्राप्ति हो गई। अब परमात्मा का था ये मन, तो आओ संत महात्मा, जब मन परमात्मा का था तो इससे मन से सिमरण करें, परमात्मा की चर्चा करें, भक्ति करें, सत्य वचन बोलें और ऐसी मीठी वाणी बोलें कि ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए और औरन को शीतल करे, आपो शीतल होए। प्रभु ये भाषा दी, बोली दी तो तूने दी है, तो हमें ऐसी भाषा का प्रयोग करना है, हमें इस प्रकार का एक अनुयायी बन जाना है, एक महात्मा इस तरीके से बनना है जैसे मिश्री होती है, जहाँ प्रवचन चल रहे हो, जहाँ भी हमारे अच्छी बातें, अच्छे प्रवचन हमारे मन को लग रहे हो, तो आओ संत महात्मा उन्हें हम अपना लें। और यदि कोई बात ऐसी कड़वी है तो जैसे सूप होता है, छाछ होता है, उसे वहीं छोड़ देता है, तो उस बात को ना देखें कि महात्मा ने क्या बोल दिया, उस बात को देखें कि महात्मा ने हमारे जीवन में निखार लाने वाले कौन से शब्द, कौन से वचनों का पालन किया। तो आओ संत महात्माओं, ऐसे भक्त, ऐसे संतों पे परमात्मा भी बार बार बलिहार जाता है, क्योंकि जो कभी शिकवा शिकायत करते नहीं, हर समय अपने दातार का धन्यवाद देते हैं कि जो बीत रहा है सो चंगी है, घड़ी आएगी वो भी सो चंगी है। आओ संत महात्माओं, घड़ी सुहानी बीत रही है, सतगुरु का एहसान मानते हुए, परमात्मा की जय जयकार करते हुए और अपने सतगुरु पे विश्वास करते हुए सेवा, सत्संग, सिमरण जीवन का आधार बना लें। परम प्यार से कहिए धन्यकार जी।